Bihar topper series के आज के इस महत्वपूर्ण क्लास में हम लोग आपके जो हिंदी से जो बोर्ड एग्जाम में लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न 15 मार्क्स का जो पूछा जाता है, प्रश्नों का उत्तर कैसे आपको लिखना है, कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है 2022 बोर्ड परीक्षा से आपके हिंदी से, उन प्रश्नों को हम लोग समझेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस सीरीज में डेली सेवन पीएम पे हम लोग अभी वर्तमान में सैंपल पेपर सह प्रैक्टिस सेट की चर्चा कर रहे हैं। इस क्रम में हम लोग आपके मातृभाषा हिंदी के सैंपल पेपर को समझ रहे हैं और इसके जो भी यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप देख रहे हैं, सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न, इसकी हम लोग पीछे चर्चा कर चुके हैं। अगर आपका कोई भी क्लास छूटा है तो आपके सुविधा के लिए हमने प्लेलिस्ट तैयार कर दिया है, जहां पे आपको इस सीरीज के सभी वीडियोस क्रम से उपलब्ध हो जाएगा। तो अगर आपको भी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2022 में देना है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिएगा, वहां पे प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वहां से जाकर आप एक एक क्लास को देखकर अपनी तैयारी आसान कर सकते हैं, क्योंकि ये सभी प्रश्न इसके साथ साथ हम लोग साइंस, सोशल साइंस, संस्कृत सभी चर्चा कर चुके हैं। देखिए, जैसे ही एग्जाम में आप 100 तक ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद आपको मिलेगा वस्तुनिष्ठ प्रश्न, अर्थात कि सब्जेक्टिव प्रश्न खंड आपका शुरू होगा, खंड ख। यहाँ पे आपको जो गद्यांश सबसे पहले मिलेंगे, तो गद्यांश आपको क्या करना चाहिए, डेली आपके पास गाइड होगा, बुक होगा, वहां से बनाने का प्रयास करना चाहिए। ना ही ज्यादा आप बनाने का प्रयास करेंगे तो उतना ही गद्यांश का फ्री का अंक होता है। तो ये सभी प्रश्न इस गद्यांश में से आपको खोज खोज कर उत्तर लिखना है। गद्यांश आप सॉल्व कर लेंगे तब आपको मिलता है निबंध लिखने के लिए ढाई सौ से तीन सौ शब्द में दस अंक का रहता है, तो आपको भी निबंध लिखने का प्रयास रेगुलर करना चाहिए। तो यहाँ पे देख रहे हैं कुछ महत्वपूर्ण बिंदु बताया गया है, निबंध कैसे लिखते हैं भी आपको जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एग्जाम हॉल में जैसे ही आप निबंध वाले प्रश्न को भी सॉल्व कर लेंगे तब आपको मिलेगा यहाँ पे दो, एक तो रहेगा पत्र लेखन या एक रहता है आपका संवाद, दोनों में से किसी एक का आपको उत्तर देना होता है। इसके लिए आपको पांच अंक दिए जाते हैं। आज हम लोग बात करेंगे जो आपका फर्स्ट हिंदी और सेकंड हिंदी का बुक है, उससे जो लिखने वाले प्रश्न आते हैं लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, वो कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न और उनका उत्तर आपको कैसे लिखना है। पांच नंबर प्रश्न में बताया जा रहा है कि दस प्रश्न दिया गया है, जिसमें से किन्हीं पांच प्रश्न का आपको उत्तर देना है और शब्द लिमिट भी दिया गया है। ज्यादा शब्द नहीं लिखना है, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर मात्र आपको बीस से तीस शब्द में दे देना है। इसके लिए आपको दस अंक दिए जाएंगे। देखिए कितना शब्द में लिखना है, बीस से तीस शब्द में। तो ये दस प्रश्न जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ तक, इसमें से पांच प्रश्न आपको छोड़ देना है। जिस पांच प्रश्न का उत्तर आपको अच्छा से मालूम है उसको लिख देना है। इसको लिखने के बाद आपको मिलेगा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसका उत्तर आपको सौ शब्द में लिखना है और ये पांच अंक का प्रश्न रहेगा। यहाँ पे दो प्रश्न दिखाई दे रहा है, दोनों में से कोई एक का उत्तर आपको लिख देना है। चलिए ये सभी प्रश्न को एक एक को लेकर समझेंगे, ध्यान से समझिएगा क्योंकि सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है। बीस से तीस शब्दों में उत्तर लिखने वाला शब्द लघु उत्तरीय प्रश्न दो अंक का पहला प्रश्न कह रहा है, गांधी जी बढ़िया शिक्षा किसे कहते हैं। ये प्रश्न देखिए सीधे सीधे आपके बुक से जो गांधी जी के द्वारा लिखा गया है शिक्षा और संस्कृति, उससे लिया गया है। कह रहा है प्रश्न कि गांधी जी बढ़िया शिक्षा किसे कहे हैं, तो अहिंसक प्रतिरोध को गांधी जी बढ़िया शिक्षा कहते हैं। किसको कहते हैं बढ़िया शिक्षा गांधी जी? अहिंसक प्रतिरोध को। और गांधी जी का मानना है कि यह शिक्षा अक्षर ज्ञान से पूर्व मिलना चाहिए। अब आपके मन में प्रश्न आ सकता है कि ये सर अहिंसक प्रतिरोध क्या है जिसे गांधी जी सबसे बढ़िया शिक्षा मानते हैं। तो देखिए गांधी जी कहते हैं कि किसी भी शिशु को अक्षर ज्ञान की शिक्षा देने से पूर्व उसको अहिंसक प्रतिरोध का शिक्षा देना चाहिए। इससे गांधी जी का तात्पर्य है कि अहिंसक प्रतिरोध अर्थात कि किसी भी चीज का हमारे जीवन में कोई भी समस्या आता है तो उसे हम बिना हिंसा किए हुए प्रतिरोध अर्थात कि उसे टाल सकते हैं। इसलिए गांधी जी कहते हैं कि अक्षर ज्ञान से पूर्व आपको सिखाया जाए कि प्रेम क्या है, सत्य क्या है, आत्मा क्या है, आत्मा में कौन कौन सी छुपी हुई शक्ति है, ताकि मानव जीवन में कोई भी समस्या उत्पन्न हो तो आप उसे अहिंसक रूप से प्रतिरोध कर सकें। जैसे आपके अंदर गुण हो कि आप कैसे प्रेम से घृणा को समाप्त कर सकते हैं, कैसे आप सत्य का सहारा लेकर असत्य पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, कैसे अगर आपके अंदर कष्ट सहने की क्षमता है तो अपने कष्ट सहने की क्षमता से आप हिंसा को रोक सकते हैं। यही गांधी जी कहते हैं, इसे अहिंसक प्रतिरोध मानते हैं और यही है बढ़िया शिक्षा। उम्मीद करता हूं प्रश्न को आप समझे होंगे। दूसरा नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि स्वदेशी कविता का मूल भाव आपको बताना है। यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, स्वदेशी कविता का मूल भाव है भारत और भारतीय तथा भारतीय भाषा के प्रति प्रेम जागृत करना। स्वदेशी कविता की रचना उस समय हुई थी जब देश परतंत्र था। उन दिनों स्वदेशी शब्द ही राष्ट्रीयता और नवजागरण का प्रतीक था। स्वभावतः स्वदेशी के दोहे की रचना के पीछे देश में फैली कुविचारों, रीतियों, नीति को दूर कर लोगों में आत्मसम्मान भरना तथा राष्ट्रीयता की भावना जागृत करना था। इसलिए कवि प्रेमघन ने राष्ट्रीय स्वाधीनता की चेतना को अपना लक्ष्य माना तथा सामंतवाद और साम्राज्यवाद का विरोध किया। यहाँ पे बताया जा रहा है कि स्वदेशी कविता का मूल भाव क्या है, तो स्वदेशी कविता आप जानते हैं प्रेमघन जी के द्वारा लिखा गया है। इसका एक ही मूल भाव है राष्ट्रीय चेतना को जागृत करना। जो भी हमारे देश के प्राचीन परंपरा संस्कृति को अंग्रेजों के द्वारा नष्ट किया जा रहा था, उस समय स्वदेशी शब्द ही भारतीयों में राष्ट्रीयता के संचार करने के लिए पर्याप्त था। अर्थात इस कविता का मूल उद्देश्य था, जैसा कि नाम है स्वदेशी, तो अपने देश के लोगों को, भारत के लोगों को, उस समय प्राचीन भारत के लोगों को भारतीयता के प्रति, भारतीय भाषा के प्रति प्रेम जागृत करना, भारतीय रीति रिवाज के प्रति प्रेम जागृत करके उनके अंदर उसमें स्वाधीनता की चेतना उत्पन्न करना, यही स्वदेशी कविता का मूल भाव है। आगे देखिए तीसरा नंबर प्रश्न, सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है। प्रश्न आपसे क्या कह रहा है कि मछली को छूते हुए संतू क्यों हिचक रहा था, अर्थात कि संतू मछली को छूने में क्यों हिचक रहा था। तो आपको बिल्कुल 20 से 30 शब्द में ही उत्तर लिखना है। तो जो फैक्ट्स है मैं सिर्फ आपको वही बता रहा हूं, क्योंकि ये फैक्ट्स है, ये किसी भी छात्र के उत्तर में इधर उधर नहीं हो सकता। इसके अलावा सब किसी को उत्तर अपने भाषा में लिखना होता है, तो और भी जो आप मछली कहानी पढ़ेंगे तो जोड़कर लिख सकते हैं, लेकिन ये मूल बात है, इसको आपको जरूर लिखना है। तो संतू मछली को छूते हुए हिचक रहा था क्योंकि उसे डर था कि मछली काट न ले। संतू क्यों हिचक रहा था? क्योंकि मछली उसको लगता था कि काट लेगी, इसलिए वो छूने में हिचक रहा था। आगे आप मछली कहानी पढ़ेंगे, मैं आपको बार बार सजेस्ट करता हूं कि सेकंड हिंदी फर्स्ट हिंदी दोनों बार बार आपको पढ़ जाना है, तो आगे और उत्तर में कुछ आप जोड़ सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, चार नंबर प्रश्न सर आपसे कह रहा है कि नेताओं के बारे में कविवर प्रेम घन का क्या राय है। नेताओं के बारे में स्वदेशी कविता में कविवर प्रेम घन क्या कहते हैं, यही आपको बताना है। तो यहाँ से ध्यान से समझिए, मैं फिर बता रहा हूँ कि हम लोग जो की पॉइंट होता है वही मैं आपको सिखा रहा हूँ, और जैसे ही ये क्लासेस खत्म होगा सभी प्रश्न को आपको जो भी कॉपी बनाए होंगे उसमें जरूर खुद से उत्तर लिखने का प्रयास करना चाहिए, तभी आपका अच्छा अंक आएगा। प्रेमघन जी बताते हैं स्वदेशी कविता में कि आज देश के नेता देश के मार्गदर्शक भी स्वदेशी वेशभूषा बोलचाल से परहेज करने लगे हैं। अपने देश के सभ्यता संस्कृति को बढ़ावा देने के बजाय पाश्चात्य सभ्यता से स्वयं प्रभावित दिखते हैं। अर्थात कि जो भी लोग अपने स्वदेशी वेशभूषा, बोलचाल, अपना भाषा, हिंदी भाषा बोलने में परहेज कर रहे हैं, हमारा जो पहनावा है धोती कुर्ता उसको पहनने में जो हिचक रहे हैं, वो कैसे हमारे देश की सभ्यता संस्कृति को बढ़ावा दे सकते हैं। जो लोग खुद पाश्चात्य संस्कृति, पश्चिमी के सभ्यता से प्रभावित हैं, वो भारतीयों के क्या उत्थान करेंगे? ऐसे नेताओं से भारत का विकास कैसे संभव है? ऐसे नेता भारत के सभ्यता संस्कृति को कैसे आगे बढ़ाएंगे? तो यही सब बात बताते हैं प्रेमघन जी आपके स्वदेशी कविता में। आगे बढ़ेंगे, पांच नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि भारत किस तरह अतीत और सुदूर भविष्य को जोड़ता है, स्पष्ट करें। पूछ रहा है कि भारत किस तरह अतीत से लेकर सुदूर भविष्य को जोड़ता है, एकजुट करता है, इसको आपको स्पष्ट करना है। तो आपको कुछ ही शब्दों में लिखना है कि भारत अतीत और भविष्य को जोड़ता है। यहाँ मानवीय जीवन का प्राचीनतम ज्ञान विद्यमान है। यहाँ की भूमि प्राचीन इतिहास से जुड़ी रही है। यहाँ की संस्कृत भाषा के द्वारा विश्व को चिंतन की ऐसी धारा में अवगाहन करने का अवसर मिलता है जो अभी तक अज्ञात थी, अतः बीते हुए काल और आने वाले समय के लिए सेतु के रूप में मान्य है। अर्थात कि यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि देखिए भारत जो है प्राचीन काल में भी भारत में आप जानते हैं ज्ञान का स्रोत रहा है, यहीं से गीता की उत्पत्ति हुआ है, विभिन्न धर्मों की उत्पत्ति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म स्थल भारत ही रहा है और भारत में प्राचीनतम ज्ञान भी काफी रूप में मिलते हैं। उसके साथ साथ जो भारत की संस्कृति है उसमें कुछ ऐसे संस्कृत भाषा में, संस्कृत ग्रंथ में कुछ ऐसे ऐसे चिंतन भरे प्रश्न आए हैं जिसमें मानव जो है आने वाले भविष्य में लगातार काम कर सकता है। इस प्रकार भारत जो है अतीत से सुदूर भविष्य को जोड़ता है। आगे देखिए छठा नंबर प्रश्न आपके सेकंड हिंदी से आ गया। प्रश्न आपसे कह रहा है कि धरती कब तक घूमेगी कहानी की शीर्षक की सार्थकता सिद्ध करें। अर्थात कह रहा है कि जो धरती कब तक घूमेगी आप में कहानी है उसका शीर्षक कितना हद तक कहानी के हिसाब से सही है कि नहीं सही है, तो उसका शीर्षक का क्या सार्थकता है आपको बताना है। आपको उत्तर कुछ ही शब्दों में लिखना है कि इस कहानी का शीर्षक धरती कब तक घूमेगी घटना प्रधान है। सीता अपने बेटों और उनसे अधिक बहुओं के बीच सहते सहते परेशान हो जाती है। उसे अपने पूर्व का जीवन स्मरण हो आता है। उसने आकाश की ओर दृष्टि उठाकर देखी और पृथ्वी की ओर देखकर महसूस किया कि पृथ्वी और आकाश के बीच घुटन भरी हुई है। दो रोटियां ही सब कुछ नहीं, इनके अलावा भी तो कुछ और है। वहीं अलावा वाली इच्छाएं ही तो दुख भोगने को बाध्य करती है। सीता को आशा है कि धरती घूमेगी, पर कब तक घूमेगी, अतः यह शीर्षक सार्थक है। आप सीता की घटना को पढ़े होंगे तो सीता के तीन तीन बेटे हैं और उनको सबके घर में जाकर समय व्यतीत करना पड़ता है दो रोटी के लिए। तो वही सीता सोचती है कि दो रोटी जीवन जीने के लिए पर्याप्त नहीं है, इसके अलावा भी इंसान को और कुछ चाहिए कि मानव एक सामाजिक प्राणी है, उसे समाज में हर लोग अच्छा से बिहेव करें, बात करें, और सिर्फ दो रोटी के लिए ही सब कुछ नहीं है कि हम दर दर भटकते रहें। इसको देखते हुए सीता के मन में घुटन होता है और एक रात में अपना मोटरी उठाकर निकल जाती है और आसमान की तरफ देखती है कि पृथ्वी और आकाश के बीच कितना घुटन भरा हुआ है। और सीता को आशा है कि कभी तो ये धरती घूमेगी, लेकिन कब तक घूमेगी, यही वो सोचते हुए घर से बाहर निकलती है। और इस प्रकार आप कह सकते हैं कि कहानी के हिसाब से शीर्षक काफी सार्थक है कि धरती कब तक घूमेगी।
आगे नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सात नंबर प्रश्न आपको पांच ही प्रश्न का उत्तर देना था, लेकिन सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, इसमें से कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है परीक्षा में, इसलिए आपको सभी प्रश्नों की तैयारी करके जाना है। तो नेक्स्ट प्रश्न भी आपके सेकंड हिंदी से है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि पापाती कौन थी, तो उत्तर आपको इस रूप में याद रखना है कि पापाती वल्ली अमाल की पुत्री थी और गांव के प्राइमरी हेल्थ सेंटर के डॉक्टरों के कहे अनुसार मदुरई शहर के बड़े अस्पताल में चिकित्सा के लिए लाई गई थी। आप पढ़े होंगे सेकंड हिंदी में पापाती के बारे में कि पापाती जो थी वो मेनिंजाइटिस रोग से ग्रसित थी और गांव में प्राइमरी हेल्थ सेंटर के डॉक्टर को जब दिखाया गया तो उनके लोगों के सलाह पे मदुरई शहर के बड़े अस्पताल में इलाज के लिए लाई गई थी। अगला प्रश्न फिर देखिए सेकंड हिंदी से है, कह रहा है मां मंगू को अस्पताल में क्यों भर्ती नहीं करना चाहती थी, अर्थात कि माँ जो है मंगू को अस्पताल में क्यों नहीं भर्ती करना चाहती थी, इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पे उत्तर को आप ध्यान से समझेंगे कि माँ समझती थी कि मैं माँ होकर सेवा नहीं कर सकती, तो अस्पताल वालों को क्या पड़ी है, अपंग जानवरों की गौशालाओं में भर्ती कर अपने जैसे ही यह कहा जाएगा, उसे कौन प्यार से खिलाएगा, कौन टट्टी पेशाब कराएगा, गीला बिछावन कौन बदलेगा और कौन उसे लाएगा। इन बातों को सोचती हुई वह अपने शरीर से उत्पन्न पुत्री को अस्पताल में भर्ती करना नहीं चाहती थी। आप पढ़े होंगे कि मंगू जो थी वो जन्म से ही गूंगी और बहरी थी और उनके बेटों के राय पर जब माँ अस्पताल में लेकर आई तो वहां के व्यवस्था देकर उसका मन उब गया कि मैं जब घर पे रह के इसका सेवा नहीं कर सकती हूँ, वो कभी भी रात में उठकर टट्टी पेशाब कर देती है, उसका बिछावन गीला हो जाता है, तो इस अस्पताल में उसका कौन देखभाल करेगा और इस अस्पताल का बिछावन कौन बदलेगा, ये सब सोचकर माँ जो है मंगू को अस्पताल में भर्ती नहीं करना चाहती थी। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न आपके कविता खंड से लिया गया है। कह रहा है कि कवि के दृष्टि में माली मालिन कौन है। सीधे सीधे आपके बुक से प्रश्न आ गया, बड़ा ही शानदार और vvi प्रश्न है। कह रहा है कवि के दृष्टि में माली मालिन कौन है, तो कवि ने माली मालिन कृष्ण और राधा को कहा है। किसे कहा है? कृष्ण और राधा को, क्योंकि कवि जो है राधा कृष्ण के प्रेममय युगल को प्रेम भरे नेत्रों से देखा है। यहाँ प्रेम को वाटिका मानते हैं और उस प्रेम वाटिका के माली मालिन कृष्ण राधा को मानते हैं। आप जानते हैं वाटिका अर्थात कि बगीचा को सिंचन करने के लिए, बगीचा को अच्छा से देखभाल करने के लिए माली मालिन रहते हैं। तो उसी प्रकार कवि का मानना है कि अगर प्रेम का कोई वाटिका है तो उस प्रेम के वाटिका को सिंचित करने वाले, उस प्रेम के वाटिका को आगे ले जाने वाले, उस, उसकी सुरक्षा करने वाले और उस प्रेम वाटिका के माली मालिन कृष्ण और राधा हैं। आगे बढ़ेंगे, दस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि बढ़ते नाखूनों द्वारा प्रकृति मनुष्य को क्या याद दिलाती है। तो ये प्रश्न देखिए आपके नाखून क्यों बढ़ते हैं उस चैप्टर से लिया गया है और ये प्रश्न कह रहा है कि हमारे नाखून जो बढ़ते रहते हैं इसके माध्यम से प्रकृति हमको क्या याद दिलाना चाहती है। यहाँ पे उत्तर ध्यान से समझिएगा। प्राचीन काल में मनुष्य जंगली था, वह बानमानुष की तरह था। उस समय वह अपने नाखूनों की सहायता से जीवन की रक्षा करता था। आज नखधर मनुष्य अत्याधुनिक हथियारों पर भरोसा करके आगे की ओर चल पड़ा है।
पर उसके नाखून अब भी बढ़ रहे हैं। बढ़ते नाखून द्वारा प्रकृति मनुष्य को याद दिलाती है कि तुम भीतर वाले अस्त्र से अभी वंचित नहीं हो, तुम्हारे नाखून को भुलाया नहीं जा सकता। तुम वही प्राचीनतम नख एवं दंत पर आश्रित रहने वाले जीव हो, पशु की समानता तुम में अभी भी विद्यमान है। अर्थात कि प्रकृति जो है हमारे नाखून से याद दिलाती है कि पहले हम आदि मानव थे, उस समय हम वनमानुष हुआ करते थे, उस समय हमारा नख ही हमारा हथियार था, हमारा सुरक्षा था, इसी से हम किसी भी जानवर से अपना सुरक्षा करते थे, उसके साथ साथ अपना भोजन भी इसी पे हमारा टिका हुआ था। लेकिन आज भले ही हम आगे काफी विकास, आप जानते हैं मानव सभ्यता आदि मानव से लेकर आज कहाँ तक हम लोग पहुंच चुके हैं, तो आज भले ही हम अपने हथियार के भरोसे पे हो चुके हैं, इसलिए हम लोग नाखून को अपना काट देते हैं क्योंकि इसकी कोई उपयोगिता वर्तमान में नहीं है। लेकिन प्रकृति उसको बार बार बढ़ाकर हमें संकेत देती है, हमें प्राचीनता की याद दिलाती है कि हम पीछे हम क्या थे। देखिए अब यहाँ तक दस नंबर प्रश्न में से मैं आपको शुरू में ही बता दिया था पांच प्रश्न का ही उत्तर लिखना है, लघु उत्तरीय प्रश्न था दो दो अंक का। आगे अब यहाँ से शुरू हो रहा है पांच अंक वाला प्रश्न, बड़ा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसका उत्तर आपको सौ शब्दों में लिखना है। मैं सिर्फ आपको की पॉइंट बता रहा हूँ जो आपको याद रखना है और बाकी चीज आपको अपने शब्दों में जोड़कर लिखना है, कहानी पढ़ना है सेकेंड हिंदी फर्स्ट हिंदी को बार बार। तो चलिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला प्रश्न आपसे कह रहा है कि अपने शब्दों में पहली बार दिखे बहादुर का वर्णन कीजिए। देखिए वर्णन करना है तो आपको विस्तार से लिखना है। तो इस उत्तर को लिखने के लिए कुछ प्रमुख बात आपको जो याद रखना है वो इस प्रकार है कि पहली बार दिखा बहादुर अपनी आंखें मटका घुमा रहा था। उसकी उम्र उस समय बारह तेरह वर्ष की थी। उसका शरीर ठिगना और चकैठ था, उसका रंग गोरा था, उसका मुंह चपटा था। वह सफेद नेकर आधी बाह की ही सफेद कमीज और भूरे रंग का पुराना जूता पहना था। उसके गले में स्काउटों की तरह एक रुमाल बंधा हुआ था। आपको बहादुर चैप्टर पढ़े होंगे तो लेखक बता रहे हैं कि जब पहली बार उन्होंने बहादुर को देखा तो उसमें क्या क्या विशेषता उनको दिखाई दिया, कैसे किस रूप में उन्होंने उसको देखा, वही आपको यहाँ पे लिख देना था। इसका उत्तर कंप्लीट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न आपसे देखिए कविता खंड से लिया गया है। कह रहा है निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट करें। इस प्रश्न का उत्तर आप ध्यान से सीखिएगा, कैसे हम लोग सप्रसंग व्याख्या करें और अर्थ स्पष्ट करें या सिर्फ व्याख्या करें, प्रश्न पूछता है तो कैसे लिखते हैं। तो पहले पंक्ति को पढ़ते हैं, पंक्ति क्या दिया है। तो ये पंक्ति है रामधारी सिंह दिनकर जी का कि जनता हाँ मिट्टी की अबोध मूर्ते वही, जनता हाँ मिट्टी की अबोध मूर्ते वही, जाड़े पाले की कसक सदा सहने वाली, जब अंग अंग में लगे सांप हो चूस रहे, तभी भी न कभी मुंह खोल दर्द कहने वाली। इस पंक्ति के माध्यम से कवि रामधारी सिंह दिनकर जनता में निहित सहनशीलता को बताते हैं। कवि कहते हैं कि जनता सचमुच में मिट्टी की अबोध मूर्त है, जनता की पीड़ा व्यक्त नहीं की जा सकती, वह जाड़ा पाला को सामान्य रूप से सहन कर लेती है, ठंड से शरीर कंपकपाता है मानो हजारों सांप डस रहे हो, व्यथा को जनता सहती है इसकी कल्पना नहीं की जा सकती, पीड़ा सहकर भी मूक रहती है, अपनी पीड़ा व्यक्त नहीं करती। हाँ, जनता के अटूट धैर्य को उजागर किया गया है। इस पंक्ति के माध्यम से रामधारी सिंह दिनकर जी बताते हैं कि जनता जो है ये मिट्टी की अबोध मूर्त की तरह है। जैसे मिट्टी का हम मूर्त बना दे, उसे ठंडा में रखे, गर्मी में रखे, बरसात में रखे, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वैसे ही जनता का कुछ हाल है कि जनता एक बार लीडर को चुन देती है, उसके बाद जनता किस किस कष्ट से गुजर रही है, खेतों में अपना जीवन व्यतीत कर रही है, जाड़े में वहां पे उसको ठंड से उसका शरीर कपकपाता है मानो उसको हजारों सांप डस रहे हों, लेकिन फिर भी व्यथा अपनी जनता किसी को सुनाने नहीं जाती। इस पंक्ति से जनता के आपके अटूट धैर्य और सहनशीलता को रामधारी सिंह दिनकर जी ने उजागर किया है। और अगर आपको ये पीडीएफ प्राप्त करना है, जो पीडीएफ लेकर हम लोग चर्चा किए हैं, तो पीडीएफ आपको बिल्कुल मुफ्त में, जैसे क्लासेज आपके लिए बिल्कुल फ्री में कंडक्ट होता है, वैसे ही पीडीएफ भी हम आपको बिल्कुल फ्री में देते हैं। इसके लिए आपको सिंपल सा Telegram channel का लिंक होगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर Telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे पीडीएफ जो भी आपके लिए उपयोगी होता है सेंड कर दिया जाता है। इस तरह आज हम लोग आपके हिंदी का जो पंद्रह अंक का प्रश्न आता है इसको भी समझ चुके हैं। ये सभी प्रश्न आपको याद कर लेना है क्योंकि यहाँ से तमाम प्रश्न आएंगे। फिर कल सेवन पी एम पे मिलेंगे, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें, रिविजन करते रहें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।